इस हथेली को देख के मैं स्पष्ट तरीके से कह सकता हूँ कि लाखों हथेलियों में से सिर्फ एक हथेली में ऐसा चिन्ह मिलता है। और ये भी कह सकता हूँ मैं कि जब भगवान की साक्षात कृपा किसी के ऊपर होती है तो हथेली में रेखाओं के द्वारा, लकीरों के द्वारा इतना अच्छा उत्कृष्ट चिन्ह बन पाता है। कौन सा चिन्ह है आप भी देखिएगा और उसके बारे में बता रहा हूँ। और वर्तमान में उसका फल नहीं मिल पा रहा है, ये क्यों नहीं मिल पा रहा है आपको उसको देख करके पुनः बता रहा हूँ। देखिएगा, ये जो उंगली है इसको हम रिंग फिंगर कहते हैं, क्योंकि इसमें अंगूठी पहनी जाती है तो अंग्रेजी में अंगूठी को रिंग कहते हैं और फिंगर मतलब उंगली। जिस उंगली में अंगूठी पहनी जाती है, रिंग पहनी जाती है, उसको रिंग फिंगर कहते हैं। अब इसको हिंदी या संस्कृत में अनामिका उंगली कहते हैं। क्यों कहते हैं अनामिका? मानी जिसका नाम ना हो, तो इसीलिए इसको ज़्यादातर अंग्रेजी में कहा जाता है रिंग फिंगर। और इसका जो ये मूल स्थान है, ये वाला हिस्सा, इसको सन माउंट कहते हैं। इसके मूल में सूर्य देवता निवास करते हैं और सूर्य देवता को, भगवान सूर्य को क्या कहा जाता है? ग्रहों का राजा कहा जाता है, सरकार का कारक कहा जाता है और सूर्य को प्राण कहा जाता है, ठीक है ना। और इसका अर्थ भी है, ये अगर डिटेल में बता देता हूँ तो बड़ा टाइम लगेगा इसमें, ठीक है ना। तो इसलिए अभी इसको छोड़ देते हैं, इसमें बने चिन्ह को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान से आप देखने की कोशिश करें, एक चिन्ह इस प्रकार से आ रहा है, एक रेखा इस प्रकार से आ रही है और यहाँ पे देखेंगे आप तो इस प्रकार से जो है दो रेखाएं ये आ रही हैं और एक रेखा इसको, इसका जो शीर्ष है इसको यहाँ पे दिखाई दे रही है। और स्पष्ट तरीके से देखें एक मंदिर का साइन बन रहा है ये। अगर आप सही तरीके से इसको बिना पॉइंट के अगर मैं देखता हूँ, ये इस प्रकार से है, ये इस प्रकार से है और ये देखिएगा इस प्रकार से है। एक पूरी तरह तरीके से एक मंदिर का चिन्ह बन रहा है। और जब भी सूर्य-पर्वत पे इस प्रकार का मंदिर का चिन्ह बनता है, ये बड़ा अद्भुत होता है, ठीक है ना, बड़ा तेज होता है। सूर्य का मतलब सूरज है। इसके कारण क्या-क्या होता है देखिएगा। एक तो सबसे पहले ये धन देने वाला होता है, ये व्यक्ति को धनाढ्य बनाता है और आठ प्रकार की जो ऐश्वर्य है ये आठों ऐश्वर्यों का मालिक बनाता है व्यक्ति को, लग्जरी का मालिक। ऐसा व्यक्ति का जो व्यक्तित्व है ना, वो बहुत जो है अलग किस्म का रहता है, निराला रहता है। और देखिएगा, शारीरिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है, जीवन में उत्साह है, जीवन की ऊर्जा है, ये व्यक्ति के अंदर हमेशा संगठित रहती है। और देखिएगा, जब ये इस प्रकार से यहाँ पे हो चतुष्कोण के अंदर, तो ये क्या बताता है कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा धनाढ्य हो जाएगा, आठों ऐश्वर्यों को व्यक्ति प्राप्त करेगा और कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है हजारों लाखों लोगों में से अलग प्रकार का होगा, बड़ा जो है बुद्धिमान होगा, बड़ा जो है सम्मानीय होगा, यश और प्रसिद्धि वाला होगा। ऐसे व्यक्ति को धन की आ, कमी नहीं होती है, ऐश्वर्य की कमी नहीं होती है, पुत्र पौत्रों से युक्त होता है, सभी प्रकार के जो सुख हैं, जो ऐश्वर्य हैं, ऐसे व्यक्ति को प्राप्त होता है। और ये व्यक्ति ज़्यादातर मामले में जब चतुष्कोण भी बना हो, व्यापार करता है और व्यापार में अपनी पहचान बनाता है, व्यापार के कारण जाना जाता है, व्यापार के कारण इसकी पहचान बनती है। और एक शहर में नहीं, एक से ज़्यादा शहरों का ये व्यक्ति व्यापारी होता है। मानी भगवान की साक्षात कृपा ऐसे लोगों के ऊपर होती है। लेकिन क्या है, नहीं हो रहा है ऐसा, क्यों नहीं हो रहा है, इसका कारण क्या है, चलिए इसी पर्वत पे देखते हैं। उससे पहले आप लोगों से कहना चाहता हूं, यदि आप लोग भी अपनी हथेली की रहस्यों को जानना चाहते हैं, लकीरों के रहस्यों को जानना चाहते हैं, इन रहस्यों का महत्व को जानना चाहते हैं, तो आप भी अपनी हथेली को मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, उसका वीडियो बनवा सकते हैं। और मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight seven double zero six three double one two eight. क्या है number? Eight seven double zero six three double one two eight, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अपनी हाथ की साफ सुथरी फोटो खींच करके कलाई से लेके उंगलियों सहित दोनों हाथों के अलग-अलग मुझे भेज दीजिएगा। उसमें मैं डेट दे दूंगा और उस डेट को पूरा विश्लेषण करके आपको बता दूंगा। अब यहाँ पे फ़ायदा क्यों नहीं मिल रहा है, देखिएगा। ये यहाँ पे देखेंगे तो सूर्य का पर्वत एक्चुअल में देखें तो इस प्रकार से यहाँ पे लकीरें आती हुई दिखाई दे रही हैं, एक दूसरे को काट रही हैं। ये देखिएगा, ये एक दूसरे को काटती हुई दिख रही है। और सूर्य का जो कलर है हथेली का, वो भी कहीं ना कहीं जो है संघर्ष की स्थिति में ले जा रहा है। जब सूर्य में ऐसी स्थिति आती है तो सबसे पहले आपके धन के भाव में ये प्रभाव डालता है।
पैसा कितना भी आ जाए, बरकत नहीं आती है। पहले तो धन उतना नहीं आता है जितना व्यक्ति के अंदर क्वालिटी होती है, योग्यता होती है। जिस तरह से व्यक्ति निखर के आना चाहिए, चीज़ें उभर के आनी चाहिए, वो नहीं आ पाती हैं। दूसरा क्या होता है ऐसी स्थिति में, जरा ध्यान से देखिएगा, सूर्य का मामला है, बड़ा सरल है इसको ठीक करना। क्या होता है, जितना व्यक्ति प्रयास करता है, जितना व्यक्ति मेहनत करता है, उन प्रयासों में वो सफलता नहीं मिल पाती है जितना वो करने की कोशिश करता है। जो व्यक्ति के अंदर क्वालिटी होती है, जो व्यक्ति के अंदर योग्यता होती है, उस प्रकार से चीज़ें उभर कर नहीं आ पाती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। ऐसे में देखा जाए तो आप जो मेहनत करता है, जो परिश्रम करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पाता है। ऐसे में एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पाता है। ऐसे में अगर व्यापार करते हैं आप, तो व्यापार में वो विस्तार नहीं हो पाता है, वो फैलाव नहीं हो पाता है, वो ब्रांड बनकर आप नहीं उभर पाते हैं, जिसके लिए सारा कुछ दांव पे लगा के आपने व्यापार शुरू किया था। ऐसी स्थिति में आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। ऐसे में कभी-कभी शारीरिक स्वास्थ्य आपका उस प्रकार से नहीं रह पाता है जो स्वास्थ्य रहना चाहिए था। जो वास्तविक खुशहाली होती है जीवन की, जो उत्साह होता है जीवन का, जो ऊर्जा हो जानी चाहिए जीवन की, इन चीज़ों की व्यक्ति को चिंता करनी पड़ती है। अब ये क्यों होता है? इसका कारण है हमारी दिनचर्या। जब लंबे दौर से हमारी दिनचर्या एक अच्छी तरह से नहीं होती है, मैनेज नहीं होती है, तो हमारे जो अष्टाचक्र हैं शरीर के, उसमें भी सात मेजर चक्राज इस धरती में मौजूद, या कहें कि इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं रहते हैं, जिसके कारण ये चीजें होती हैं। अब इसके लिए क्या करना चाहिए, देखिएगा, एक विधि है, बहुत अच्छी है, अगर व्यक्ति मन से करे और उसी विधि के अनुसार उस चीज को करे, चीजों को भूले नहीं और कम से कम तीन से चार महीने तक लगातार करे। अब वो है दिव्य सूर्य क्रिया।
निश्चित रूप से जब आप दिव्य सूर्य क्रिया करने बैठते हैं तो धीरे धीरे इसका प्रभाव जीवन के तमाम आयामों पे पड़ने बैठ जाता है। आपकी जो शारीरिक सेहत है वो बेहद अच्छी होने शुरू हो जाती है। आपका मानसिक संतुलन है वो परफेक्ट होना शुरू हो जाता है। और जब आपके शारीरिक चक्र भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाते हैं तो आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाता है। फिर चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे उसका उत्साह हो, चाहे उसकी ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ती है। तो मैं क्या दूँगा आपको? निश्चित रूप से जो है एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसको जरूर करिएगा आप, आपको बड़ा लाभ होगा। एक दूसरी चीज देखते हैं, एक दो चीजें देखने के बाद जो है आपका सवाल ले लूँगा मैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक शानदार रेखा उभर रही है और ये रेखा जैसे जैसे प्रगाढ़ होती जाएगी, यकीन मानिएगा ये 2024 के 3-4 महीने गुजर जाने दो और आप 6 महीने के बाद देखना, जब आप जो मैं उपाय दे रहा हूँ, क्रियाएँ दे रहा हूँ, बड़ी अच्छी तरह से करेंगे तो धीरे धीरे इसका लाभ होना शुरू हो जाएगा। 5-6 महीने के बाद देखें तो इस रेखा पे बड़ा प्रभाव पड़ने वाला है और इस रेखा का प्रभाव आपको आगे बहुत अच्छा मिलने वाला, 6 महीने के बाद से मिलना शुरू हो जाएगा, जहाँ तक ये लग रहा है। आपको कहीं ना कहीं दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलने वाला है, ये बता रहा है। और जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर होगी, आप इसका अनुभव करेंगे ही करेंगे, ये 100% है। दूसरा, ये लकीर इंगित कर रही है आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि के आप मालिकिन हैं, मालिक हैं और इसको इंप्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म आपको मिलने वाला है। आपके अंदर कहीं ना कहीं सोचने और समझने की जो ताकत है ना, वो बहुत अच्छी है और आगे चलकर इसका लाभ होने वाला है। और ऐसा भी व्यक्तित्व आपका उभरने वाला है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी आप रखेंगे। आगे चलकर आपका व्यक्तित्व भी अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली यहाँ पर नजर आ रहा है। और एक चीज और है, ये रेखा धीरे धीरे आपको बहुत ज्यादा भाग्यशाली बना रहा है। आपका आने वाले समय में कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएँ हो जाएँगी और आपका काम चल जाएगा। लेकिन एक कमी भी ये छोड़ रही है, लापरवाही की गुण भी आपके अंदर ये ज़्यादा देगी। आपको लापरवाही के गुण से बचना चाहिए और थोड़ा संतान को लेके जो आपने सोचा था उसका सुख के लिए, उसमें थोड़ी ये अड़चने डालता है। परिस्थितियाँ कुछ और होती हैं, जैसे आपने यहाँ मकान बना लिया, सब कुछ कर लिया और लड़का जाके दूसरे शहर में बस गया, ठीक है ना, तो ये चीज़ें ये देता है, लेकिन ये आपका इष्ट भी है। अब इसके शरणागत चले जाएँ तो ये परेशानियों से मुक्त करके संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमंत बीरा। किसी भी प्रकार का संकट हो, सबका हरण करने वाला यही लकीर है। क्यों कह रहा हूं कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत हैं जिनसे शरीर बना हुआ है, फाइव एलिमेंट, आपके शरीर की जो अष्टाचक्र हैं उसमें भी सात मेजर चक्र, आपके शरीर के जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं और नव द्वार है, उसमें भी ब्रह्मरंध्र श्रेष्ठ और पंच महाकोश है, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपकी हथेली स्पष्ट कह रही है कि आपको सीधा और सीधा हनुमान जी महाराज की शरणागत जाना है। और जब आप हनुमान जी महाराज के शरणागत जाएंगे, आपकी हथेली में हो या आपके कुंडली में हो, कितना भी भयंकर दोष हो, वो सारे दोष क्षीण हो जाएंगे हनुमान जी महाराज की कृपा से। जो अयोध्या में है, कहा जाता है कि कलयुग के राजा हैं वो, इस कलयुग के राजा है भगवान जो है हनुमंत जी महाराज हैं। तो इनकी कृपा एक राई के दाने के बराबर में मिल जाए तो वही कृपा जो है जीवन में श्रेष्ठ स्थान को प्राप्त करवाती है। तो आप तो साक्षात भगवान की कृपा के पात्र हैं, आपको सोचने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। आपने लिखा है मेरी नौकरी के बारे में क्या स्थिति रहेगी। देखिएगा आगे चलकर अगर हम देखें तो नौकरी के बारे में तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं कहूँगा आपका, वैसे आपकी करियर और धन की रेखा बहुत अच्छी स्थिति में जा रही है। यहाँ पे बृहस्पति और चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है। तो आने वाले समय में अगर हम देखें, लेकिन ये 2025 की शुरुआत से है, एक दो महीने गुजर जाने के बाद, मानी मार्च अप्रैल से आपकी जो करियर का मामला है और जो धन का मामला है उसमें कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी आनी शुरू हो रही है और आपको ये पूर्ण भाग्योदय की स्थिति में पहुंचा रहा है। आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आगे चलकर ये कहीं ना कहीं व्यापार की तरफ आपको ले जा रहा है। उसके दो चार निशान हैं, एक तो यहीं पे एक निशान दिखाई दे रहा है, दूसरा आप देखेंगे तो व्यापार की रेखा आपकी बहुत अच्छी है।
ये रेखा कहीं ना कहीं बता रही है आपको कि कहीं ना कहीं आयु बहुत अच्छी रहने वाली है, सफलता निश्चित मिलेगी, इसको ये दिखा रही है। और व्यवसाय जैसी चीज़ों में तरक्की को दिखा रही है और बोलने के ढंग के कारण कहीं ना कहीं व्यक्ति जीवन में धन कमाएगा, इसको भी दिखा रही है। लेकिन एक कमी है, ये टूट टूट कर आगे बढ़ रही है। मन टूट नहीं रही है, एक दूसरे को वैसे वो दे रही है, लेकिन थोड़ा चंद्रमा खराब है और थोड़ा ये एक बैलेंस रूप में नहीं है। तो स्वास्थ्य को लेके थोड़ा सा सचेत रहने की आवश्यकता है, मानी ध्यान देने की आवश्यकता है अपने ऊपर। क्या ध्यान देने की आवश्यकता है कि छोटी भी परेशानी आए इग्नोर नहीं करें, अपने डॉक्टर स्वयं ना बने, किसी डॉक्टर से अच्छी सलाह ले तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो स्वास्थ्य के लिए अच्छे संकेत नहीं देगी ये, समस्या को गंभीर कराएगी, धन के नुकसान को करवाएगी और परिवार में, घर परिवार में कलह की स्थिति भी ये बना सकती है। इसकी ये समस्या देती हुई दिखाई दे रही है। मारक केस जो है नाड़ी रेखाओं का प्रभाव जीवन पर है। और अगला सवाल आपका वही है, कर्ज कब उतरेगा? सबसे पहले ये देखें कर्जा हुआ ही क्यों है, वर्तमान स्थिति को भी देखें और देखेगा ये यहाँ से निकलकर कुछ रेखाएँ इस प्रकार से अगर आप देखें तो ये रेखाएँ निरंतर काट रही हैं और यहाँ पे सबसे पहले काट रही है ये जीवन की रेखा को। और जब ये मार्केस रेखाएँ जीवन की लकीर को काटती हैं तो सबसे पहले मुश्किल देती है ये कि कदम कदम पर व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। फिर ये करियर और धन की लकीर को काटती है तो क्या करती है, पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके ये हर जगह भयंकर उतार चढ़ाव देती है। फिर ये मस्तिष्क की लकीर को काटती है तो मस्तिष्क की लकीर का मतलब आपका ब्रेन, ये डिप्रेशन की स्थिति में व्यक्ति को ले जाती है। फिर ये कहीं ना कहीं हृदय की रेखा को भी टच कर रही है, तो जो आपके रिश्ते हैं उन रिश्तों का चरम सुख का भोग नहीं भोगने देती है और रिश्तों का फायदा नहीं उठाने देती है। फिर ये यहाँ पे कहीं ना कहीं गुणा जैसा चिन्ह जो बन रहा है, इसको अगर बनाती है, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे ये यहाँ पे स्पष्ट गुणा का चिन्ह है। जब ये बनाती है तो कुछ चीज़ें घटित होती हैं। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में अड़चने बहुत ज़्यादा आएंगी या आप नौकरी से हाथ धो लेंगे। अगर ऐसे में आप व्यापार कर रहे हैं या तो व्यापार बहुत नीचे जाएगा, नुकसान हो जाएगा या व्यापारी ठप हो जाएगा। अगर इससे आप थोड़ा बच जाते हैं जब राहु की स्थिति रहती है ये, तो फिर क्या होता है, धन हानि कराती है ये।
व्यापार हानि कराती है ये, और आपको कर्जे के दल दल में फंसा लेती है और कर्जे से उभरना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे क्या करना चाहिए आपको, क्योंकि आपकी ये रेखा बहुत अच्छी है, तो हनुमान जी की मैं एक साधना दे रहा हूँ आपको, इससे आपका ऋण भी खत्म हो जाएगा और आपके जीवन पे इसके दुष्परिणाम भी नहीं मिलेंगे और आपका जीवन आगे चलकर जो भाग्योदय की स्थिति आ रही है, ज़बरदस्त स्थिति में आपको ये ले जाएगी। ठीक है ना। अगर ये कर्जे के दलदल में नहीं फंसाती है तो फिर बाद विवाद में फंसा लेती है और व्यक्ति को कोर्ट कचहरी का मामला झेलना पड़ता है। कई बार तो चप्पलें घिस जाती हैं, लेकिन मामला शांत नहीं होता है। ये भी नहीं करता है, फिर ये रहस्यमय बीमारी पैदा करता है, ठीक है ना। और फिर ये क्या कर लेता है कि पता नहीं चलता बीमारी कहाँ से आई है और इसका वास्तव में इलाज क्या है, और व्यक्ति लंबे दौर तक उस बीमारी में रहता है। ये बड़ी खतरनाक चीज़ है। लेकिन फिर भी कर्जे की स्थिति आपकी जो है, अगर हम बात करें तो एक साल तक तो काफ़ी जो है उतार चढ़ाव है, स्थितियाँ थोड़ी बहुत ज़्यादा डगमग है, लेकिन उसके बाद चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। जैसे आप सत्तावनवें वर्ष में पूरी तरह से प्रवेश करेंगे और उसके दो तीन महीने छोड़ के उसके बाद से देखेंगे आपका करियर और धन का मामला पूरी तरह स्टेबल अवस्था में है, धन भी बहुत अच्छा अवस्था में है, और उसके बाद कर्जा अगर हल्का रहेगा भी तो कहीं ना कहीं आपको तनाव देने वाला नहीं रहेगा, ठीक है ना, और अच्छी चीज़ों को करेगा ये। अब यहाँ पे देखिएगा एक चीज़ और है, आपने लिखा है क्या करने से कामयाबी कामयाबी मिलेगी और भविष्य कैसा रहेगा। भविष्य बहुत अच्छा है, उज्जवल है। अब क्या करने से कामयाबी मिलेगी, काम के बारे में आप पूछ रहे हैं या ज्योतिषीय उपाय के बारे में पूछ रहे हैं? काम के लिए पूछ रहे हैं तो आपके लिए जो है आगे चलकर व्यापार बहुत अच्छी स्थिति में आ रहा है, ठीक है ना। जब आप सत्तावनवें वर्ष में चलेंगे तो व्यापार बहुत अच्छी स्थिति में आने वाला है, तो व्यापार करें तो आपको बड़ा लाभ दिखाई दे रहा है। दूसरा, मैं ज्योतिषीय उपाय दे रहा हूँ, इसका लाभ आपको बहुत अच्छा मिलेगा, जिससे लाभ होगा आपको, ठीक है ना, और कामयाबी निश्चित तौर पे आपको मिलेगी। एक चीज़ आपके हाथ में और है, उस चीज़ को देखें, फिर पूरा विश्लेषण देख लेते हैं। आप देख रहे हैं एक तो हथेली की जो रंगत है, ये कहीं ना कहीं पूरी तरह से जो है अलग किस्म की यहाँ पे बन रही है। तो इसका मतलब है कि ये कहीं ना कहीं जीवन में पूरा सुख देने में असमर्थ दिखाई दे रहा है। दूसरा देखें तो हथेली में जाल बन रहा है, और जब भी हथेली में जाल बनता है इसका प्रभाव जीवन पर अच्छा नहीं पड़ता है। इसका सबसे पहला प्रभाव पड़ता है आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे।
कहीं ना कहीं जीवन में उलझने बहुत ज़्यादा आती हैं या पूरा जीवन ही उलझन में चला जाता है जब तक इसका प्रभाव रहता है। और जो आपके निर्णय लेने की ताकत है कहीं ना कहीं वो क्षीण हो जाती है। और फिर आपको वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए आप समझ नहीं पाते हैं। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पर, खासकर आपका दाम्पत्य, ये चाहे आपका जो है शारीरिक हो या आपका मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश करता है। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर आपका दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, आपका परिवार का रिश्ता और आपका कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करने का काम करती है। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे। आपके पास कितना भी पैसा आए ये हथेली में बरकत नहीं देता है, पैसा टिकने नहीं देता है। दस रुपये आएगा तो बारह रुपये का खर्चा करवाएगा, दरिद्रता की ओर ये धकेलता है और इष्ट कृपा खत्म कर लेता है और अंदर की खुशियों को निकाल लेता है। पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था कहीं ना कहीं वो माइनस की तरफ जाता है। इसका मतलब है कि आपकी जो जीवन की नींव है इस पे ये अटैक कर रहा है और उसकी जड़ों को खोखला करता हुआ आपकी समृद्ध जीवन को उसमें धड़ाम से गिराने की कोशिश कर रहा है। इसको ठीक करने के लिए अब मैं आपको प्रॉपर तरीके से किस प्रकार से चीज़ों को दूँगा आप देखिएगा। सबसे पहले मैं इस नेगेटिव ऊर्जा को ख़त्म करने के लिए आपको वनस्पति स्नान दूँगा। एक विधि है, छोटी सी प्रक्रिया है, जरूर करेंगे, आपको लाभ होगा। दूसरा, मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं जो सूर्य को प्रबल करेगा, आपको बड़ा लाभ होगा। तीसरा, मैं आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है, मेडिटेशन है, उसके करने से निश्चित तौर पे बड़ा लाभ होता है व्यक्ति को। ये छोटी-छोटी प्रक्रियाएं हैं, ये कोई उपाय नहीं है, एक तरफ से जीवन जीने की एक कला है और इससे जीवन समृद्ध, सुखमय और ऐश्वर्य से युक्त होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। नियम का पालन करेंगे तो बड़ा लाभ होगा। अब मैं आपको जो है एक इष्ट शरणागति की, इष्ट की कृपा बहुत ज़्यादा हो जाए आप पे और ज़बरदस्त आपको लाभ हो, तो वो हनुमान जी की एक छोटी सी उपासना दे रहा हूँ जिससे ऋण आपका खत्म हो और हनुमान जी की कृपा हो। उपाय एक ही दे रहा हूँ, बाकी मैं आपको क्रियाएँ दे रहा हूँ, तो इसका लाभ आपको निश्चित तौर पे होगा। यहाँ पे देखेंगे तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी जीवन में, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी।
यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरह से झुक रहा है और इसकी तरफ झुकाई दे रहा है। थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी और हो सकता है कई बार दौड़ा धोपी का काम भी आपको करना पड़े। यहाँ पे एक ये जो लाइन है ना, ये कार्यों को होते होते कार्य में अड़चन डाल देती है या कार्यों में विलंबता लाती है, कार्य पूर्ण होने में संदेह का स्थान प्राप्त करवाती है। तो और नौकरी का मालिक भी शनि है, तो थोड़ा सा जो है दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें, बड़ा लाभ होगा। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इसकी तरफ, तो यश पाने की चाह, नेम फेम पाने की चाह और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, फैलाव हो जाए, नाम और यश हो जाए, ये स्थिति बनी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति की उंगली से बड़ी दिखाई दे रही है, मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। रिस्क लेने की ताकत रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत बहुत अच्छी रहेगी और इस रिस्क लेने में, इस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी रहेगी, जिसको हम हिम्मती स्वभाव कहते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें, सबसे छोटी उंगली पूरी तरह से झुक रखी है और इस उंगली की तरफ धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी। और ये देखेंगे तो इसके पहले पौरवे तक लगभग पहुँच रही है, थोड़ी सी कमी है लेकिन फिर भी ठीक है। बुद्धादित्य राजयोग बन रहा है और इसमें बिजनेस में बहुत अच्छा आपको फायदा होने वाला है। जरूर इस पे ध्यान दें तो बड़ा लाभ आपको होगा, ये बता रहा है। यहाँ पे उंगलियों में ऊपर की ओर उभरती हुई रेखाएं दिखाई दे रही हैं जो आपके व्यवहार को मृदुल बना रहे हैं और कहीं ना कहीं आप सही मार्ग पे चल रहे हैं, जो सोच रहे हैं वो भी सही है और जो चल रहे हैं या चलने की कोशिश कर रहे हैं वो भी बहुत अच्छा है और आपको लाभ होने वाला है। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा, ये भी दिखाई दे रहा है। थोड़ा राजनीतिक आकांक्षाएं भी अच्छी रहती हैं, लेकिन शिक्षा और प्यार के मामले में ऐसे लोग बहुत अच्छे होते हैं। ऐसे लोग आत्मविश्वास से भरे होते हैं और जीवन में अच्छी तरक्की करते हैं, इसकी निशानी भी ये है। हृदय रेखा अगर हम देखेंगे तो सीधा बृहस्पति के देव गुण आ रहे हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है, ये बहुत अच्छा, ऐसा व्यक्ति बहुत लॉयल होता है, ईमानदार, और जीवन में चाहे व्यापार करे, नौकरी करे, कोई और भी काम करे, समाज में एक अच्छा जीवन ये व्यक्ति व्यतीत करता है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है।
इस रेखा के बारे में हमने बता दिया है। जीवन की रेखा अगर हम देखें तो इस प्रकार से जाती हुई और मणिबंध की ओर जा रही है और यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से यहाँ पे चिन्ह बनते हुए नजर आ रहे हैं। इसका मतलब है कि जन्म स्थान से दूर व्यक्ति की बड़ी तरक्की है। जन्म स्थान में रहकर उतनी बड़ी कामयाबी नहीं दिखाई दे रही है। ये यहाँ पे स्पष्ट है। यहाँ से देखेंगे तो एक रेखा इस पे मिल रही है और ये रेखा जाती हुई यहाँ जा रही है। आगे जाके शुक्र का प्रभाव पड़ रहा है तो ऐश्वर्य में वृद्धि को ये दिखाता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे से इस प्रकार से रेखाएँ दिखाई दे रही हैं इस प्रकार से, और चंद्रमा पे यात्रा का चिन्ह भी दिख रहा है। छोटी मोटी अच्छी यात्राएँ आगे होंगी जिससे मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। ये यहाँ पे दिखा रहा है। सभी रेखाओं का हमने वर्णन कर लिया है। शुक्र का पर्वत अच्छा है लेकिन इसमें जाल बना हुआ है, तो वर्तमान समय में किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, थोड़ी सी चिंताएँ भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी थोड़ी सी अभाव की स्थिति दिखाई दे रही है। निम्न मंगल थोड़ा कन्फ्यूजन, उलझन और दुविधा देता हुआ दिखाई दे रहा है और थोड़ा निर्णय लेने की ताकत में अभी थोड़ा कमजोरी दे रहा है। लेकिन ऊपरी मंगल अगर आपका देखें अच्छे परिणाम दे रहा है, जिससे आपका जो है एक एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, जो भी आपसे मिलेगा वो कंफर्टेबल फील करेगा। बृहस्पति तो सही है और इसमें जो रेखाएँ हैं वो अध्यात्म की ओर आपको ले जा रही हैं, लेकिन थोड़ा परिवार को लेके हल्की फुल्की चिंताओं को भी देते हुए ये दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे देखेंगे तो मछली का एक शानदार चिन्ह भाग्य स्थान पर बन रहा है, तो रहस्यमय विद्याओं की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान भी रह सकता है और इसका ज्ञान भी आपको बहुत अच्छा रहेगा, ये भी दिखाई दे रहा है। सूर्य की हमने पहले ही बात कर ली है, छोटा काम भी करेंगे, नेम फेम पाने की इच्छा अच्छी रहेगी। अगर बुध की ओर देखें, बुध बहुत अच्छा है, इसका लाभ होने वाला दिखाई दे रहा है। चंद्रमा थोड़ा वीक है, जिससे कभी-कभी मन गड़बड़ रहता है, कभी-कभी मानसिक परेशानी में ये डाल देता है, कभी-कभी ये भावुकता दे देता है या इमोशनली थोड़ा परेशान कर देता है। इसके कारण कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहता है। मनी मन यहाँ, आप काम यहाँ कर रहे होंगे, मन कहीं और होगा, तो इससे डाइजेस्टिव सिस्टम में भी फर्क पड़ता है और नींद आने में भी व्यक्ति को दिक्कतों का थोड़ा सा सामना करना पड़ता है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा नहीं है, जल्दी ठीक हो जाएगा नेचुरल तरीके से। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और जो उपाय हैं मैं विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।